उत्तर प्रदेश में एंटी रोमियो लगातार सक्री होकर काम कर रही है प्रेम परसंग में अक्सर बड़ी घटनाय देखने को मिलती है लेकिन यूबा प्रेमी जोड़ों को आखिर इस बात की परवा कहां होती है लेकिन अब ऐसे प्रेमी जोड़ों पर पुलिस का पहरा नज़र आ रहा है कच्ची उम्र का प्यार अंधा होता है जब प्यार होता है तो प्रेम में डूबा युगल जोड़ा आखिर दीन दुनिया की परवा कहां करता है आज कल कुछ यही देखने को मिल रहा था ललितपुर के प्राचीन तालाप के किनारे जहां प्रेमी जोड़े कभी आलिंकन करते मिलते थे तो कभी अशलीलता की हदे भी पार कर जाते थे जिससे यहां आने वाले धार्मिक प्रवर्ती के लोगों को ये सब रास नहीं आ रहा था और इस बात की शिकायत पुलिस से भी कर दी गई थी जिसके बात पुलिस की एंटी रोमियो टीम ऐसे लोगों की तलाश में जुटी थी आज जब शहर के धार्मिक एतिहासिक सुमेरा तालाब पर बैठे प्रेमी जोडों की शिकायत पुलिस को मिली थी लोगों की शिकायत थी कि ये लोग सार्वजने किस्थान पर बैठ कर अशलील हरकते कर रहे थे सूचना पाकर मौके पर पहुची पुलिस की शक्ती मोबाइल टीम ने तीनों लैला मजनुओं को पकड़ लिया और थाने ले गई जहां उनसे पूछताच करते हुए दोबारा ऐसा ना करने की हिदायत दी गई ललितपुर से सुनील जैन की रिपोर्ट